नमस्दार मैलीशा और आप देख रहे हैं न्यूस 24 मध्यप्रदेश उत्तिस गड़ बुलेटिंगी शुरुआत करते हैं बड़ी ख़बर के साथ जहां बीज़ेपी में तीनो राज्यों के लिए अब्जर्वर नियुक कर दिये गए हैं जहां MP, 36 गड़ और राज्यस्थान के लिए बीज़ेपी ने अब्जर्वर्स का एलान कर दिया है अगर 36 गड़ की बात करें अंजुन मुंडा सरवनन और दुश्यंत कुमार को नियुक किया गया है तो वही MP की बात करें के लक्षमण आशा लकड़ा और साथी मनोहर लाल को नियुक्त किया गया और राज्यस्थान की बात करें तो राजनाथ सिंग, विनो तावड़े और साथी सरोज पांडे की नियुक्ती अब्जर्वर के रूप में की गई है, अब यही परिवेक्षा का राज्यों में जाएंगे विधायक दल की बड़ी बैठक को की विधायक दल की बड़ी बैठक में CM फेस को लेकर पहले ये बड़ी ख़बर लगाता, टीवी स्कुइन परज, MP, 36 गड़ और राजिस्थान में बीजेपी ने अपने अपजवज का एलान कर दिया, तो बीजेपी ने तीनों राज्यों के लिए अपजवज का एलान कर दिया है, MP के लिए मनोहर लाल के लक्षमन और आश्या लकड़ा की न्यूक्ति की गई है तो वह 36 गड़ के लिए अरजुन मुंडा और सर्वनंद सोनोवाल को न्यूक्ति किया गया तो हम लगतार आप तक बड़ी अपडेट पहुचा रहे हैं, जहां पर राजस्थान के लिए राजनाथ सिंग्ग जो की केंद्रिय मंत्री है, सरोज पांडे और साथी विनोध ताव्रे को न्यूक्ति किया गया है अब कहा जा सकता है कि जल्दी सीएम फेस को लेकर बीजेपी अपना एलान कर देगी लगतार अब बड़ी बैठकों का दोर दिखा, देखा जाएगा विधायक दलगी बड़ी बैठकों के जिसमें अब्जवर्वल शिर्कत करेंगे और फिट तमाम मुत्तों को लेकर चर्चकी जोईगा और उसके बाद सीएम फेस को लेकर भी जल्दी बड़ा एलान भी हो सकता है तो 36 गड़ के लिए अरजुन मुंडा सर्वनंद सोनवाल को न्यूक किया गया राजसान के लिए केंद्रिय मंत्री राजनाज सिंग जोकी रक्षा मंत्री है सरोज पांड़े और साथी बिनोद तावड़े को न्यूक किया गया है तो बीजेपी में तीनो राज्यों के लिए अब आब आब्जर्वर्वर्स कर लिए नहीं है तो MP, 36 गड़ और राजसान की बात करें भाप पर पीजेपी ने प्रचंड बहूमत के साथ जीत हासिल की है उसके बास से ही लगतार बैठकों का दोड़ देखा जो आ रहा था बड़ी बैठक की गई थी बड़ी बैठक में खुद PMO दे शुर्कत कर रहे थे और साथ ही CMFACE को लेकर लगतार चरचाएं भी तेरसी लेकिन इसी बीच यहां पर अब और जल्दी अब CMFACE को लेकर भी एलान संभब है क्योंकि अब आप्जवर्स ते कर लिए गए हैं तीनों राजियों में विधारिक दल की बड़ी बैठक होगी और बड़ी बैठक के बाद तेह किया जाएगा कि आखिर तीनों राजियों में कौन होने वाला है CMFACE तो यह तस्वीर देखे MP36 गड़ और राज्यस्थान की जहां पर आप्जवर्स को नियुक्त कर लिया गया है 36 गड़ की बात करें तो अरजुन मुंडा सर्वादंद सोनवाल और साथ ही दुश्यन कुमार को भी नियुक्त किया गया है बोपाल से सुधी डंदोतिया जो के रेजिडेंट डेटियर अरवाल सा जुड़ गए है अब देखिए अब MP के लिए औप्जवर्स नियुक्त कर लिए गए हैं क्या अब कहा जाए कि जल्दी CMFACE को लेकर आइलान किया जो आ सकता है BJP की और से सुधीर जी आपको मेरे आवाज पहुंच पा रही है आवाज नहीं पहुंच पा है लगता संपर्क करने की कोशिश की ज़ाएगी लेकिन आपर बड़ी खबर लगता टीवी स्क्रीन पर जहां MP में के लक्षमर आश्या लकड़ा और साथी मनोहर लाल को नियुक्त किया गया है जा अब्जरवर और 36 गड़ की बात करें अर्जुन मुंडा सर्वनंद सोनवाल और दुश्यंत कुमार को नियुक्त किया गया है आश्या आश्या जुड़ के अब आप्जर्वर का तो एलान कर दिया गया क्या यह माने जो आया बजली सी एंफेस को लेकर एलान कर सकती है बीज़ेपी अब विश्टन देव साए आश्या आप तक मेरे वास पहुंच पारी है संपर्क नहीं हो परा लगातार कोशिश की जाए कि लेकिन बड़ी अपडेट न्यूस 24 एंपी 36 गड़ पर लगातार जहाँ पर अब्जर्वर्स का एलान कर दिया गया है ना सिर्फ एंपी 36 गड़ बलकि राजस्थान में भी बीज़ेपी ने अपने परवेक्षकों का एलान कर दिया है अब जल्द ही कि सी एंफेस को लेकर भी बीज़ेपी खासा सक्रिये नजर आ रही है बोपाल से सुधीर जी अमारे साथ चुड़ गया है सुधीर जी देखें यहाँ पर अब्जर्वर्स का तो एलान कर दिया गया यह कहा जाए अब जल्द ही सी एंफेस को लेकर भी बीज़ेपी एलान कर सकती है देखें बिल्कुल जो अबचारिकता है वाकी है उनमें सबसे बड़ी अबचारिकता बीज़ेपी की और से पूरी कर ले गई है और मद्पुदेश राइस्थान और चटिस गड़ तीनों राज्यों के लिए परवेच्छेकों की नुक्ती बीज़ेपी ने किया है मद्पुदेश की जहां तक बारत करें तो हर्याणा के जो सीम थे मनवराल खटर उनका नाम परवेच्छक्रे तोर पर बीज़ेपी ने मद्पुदेश के लिए नुक्ती किया है उनके साथ में के लच्मर्ट जो राष्टी ओबीसी मूर्चा बीज़ेपी के अद्धेख्छ हैं वो हैं इसके लाबा आसा लखड़ा तीसरा नाम है जो कि मद्पुदेश में आकर बधायकों कमन्ट टो लेंगी और उसके बाद में केंद्री नित्रत को अवर्ट कराएंग तक कर ली जाएगी और बीज़ेपी ने जो सूची जारी किये उसमें मद्पुदेश 36 राजस्तान तीनों राज्जियों के लिए प्रविच्चेकों की निक्ति कर दिये इसके बाद में महाना जा रहा है कि किसी भी वक्त कल या परसों सनीबार या राविवार नो और दस न क्या 2024 की तस्वीर साफ करने के लिए अब सी एम चुना जा सकता है हाई कमान की तरफ से देखे निश्यत तोर पर सभी चीज़ों का ध्यान रखना होगा आने वाले समय में लोकसवा के चुनाव है मद्धिप्रदेश बीजेपी का संक्टन और जिसके पास में अनवब हो सरकार का या ऐसी तमाम चीज़े रहेंगी जो कहिना की निश्यत तोर पर देखी जाएंग प्रिदेश में अगर बात करें तो नगरपालका से लेकर महापौर तक और जलाप पंचायत के अद्यस से लेकर विधायक और यहां तक के प्रिदेश की सरकार केंद्री की सरकार बीजेपी की और सबसे अधिक सांसद अब तक बीजेपी के 28-700 इसी बार चुन कर आए हैं और के अलावा चर्चा में लगातार बने हुएं और यह माना जा रहा है कि अगर केंद्री नित्वत पर तैय करता है तो इनी में से कोई एक चेहरा मुखमंतरी के तोर पर होगा पर लेकिन क्या वो चेहरा चुनूगवे विधायकों में से होगा जो सांसद और मंतरी केंद्री म मंतर का एक बसे है लहाजा सारी जो जो विचार मंतर है लगवा को पूरा कर लिया गया है और परदान मंतिर नित्री मोधी के मन में क्या है यह निश्चित तोर पर जेपी नड़्डा और अमिसा को जरूर पता होगा बहले ही दावेदारों को ना मालम हो पर लेकिन आपचा पी जो है वो निश्चित तोर पर केडर विस पार्टी और सारी अपचारिकता पूरी करती है लहाजा जो अपचारिकता है परविच्चक नुक्त करने की उसके बाद में विधायक दल की बेटक बलाने की यह अपचारिकता सेज की जाएंगी परविच्चक की नुक्ती हो च कुछ रोल होने वाला है तीनों राज्यों मेंन का लेकिन बहुत समय लगा परिवेक्षक नुक्त करने में क्योंकि इसके पीछे बड़े एक्सरसाइज के पीछे की वज़ा है बड़ा एक्सरसाइज तीनों राज्यों में होने वाला है और इसलिए चुकी सत्ता में हस्ता रांतरन परिवर्टन टॉप लीडर्शिप को किरारे करना आगे का राजनितिक और छेत्री समीकरन क्या हो इन तमाम चीजों को देखना होता है और इसलिए अन्तता आज जो परिवेक्षकों के लिष्ट आई है खासकर मैं मध्य परदेश और चातिस गड़ की बात करूंगा कहा जाता है अमूमन की एक के सेर है आदमी पहचाना जाता है कयाफा देखकर खद का मजमूम भाप लेते हैं लिपाफा देखकर इसलिए को देखकर ऐसा नहीं लगता कि मध्य परदेश में किसी बहुत बड़े बदलाव की योजना पार्टी लीडर्सिप बना रही है ऐसा लगता है ये परिवेक्षकों की सुची देखकर के ठीक है मुख मंत्री के साथ एक दो डिफ्टिसीम हो सकते हैं लेकिन अभी भी जो ये सरवानन सोने बाल और दुस्यंत गौतम ये भी परिवेक्षक बनाए गया है चातिसगर के लिए और चातिसगर में कोई लड़ाई कहीं दिखती नहीं है माना जा रहा है कि वहां एस्टी और OBC में से कोई एक मुखमंत्री और कोई एक डिफ्टिसीम बनेगा मध्य प्रदे इसकों को देखकर ये लग रहा है हाला कि आज अभी इस वक्त तवाम राज्यों के परिवेक्षकों के साथ और जर्वस के साथ राष्टी अद्यक जेपी नड़ा की बैठक चल रही है परिवेक्षक बहुत उम्मीद है कि आज देर रात तक या साम तक यहां से निकले कल व अमिद साह के मन में किसका नाम है इन तीनों का जो कमाई नेम है उनके मन का जो नाम है वो परिवेक्षकों को बताया जाएगा और जब वो हाल में विधायक दल की बैठक के लिए पहुंचेगे तब ही उन्हें ये तमाम नाम बताया जाएंगे और वहीं पे विधायक दल इ यह तमाम चीज़ें साफ हो जाएगी जी बिलकुल तमाम बड़े सवाल हैं जो कि रविवार तक क्लियर होने की उमीद जो है वो जताई जो आ रहे हैं कुमान गोरा हमारे साथ बने रहे हैं इसे बीच च्छाथ गड़ से आश्री इश्तिवारी जी हमारे साथ जुड़ गए आशे जी काफी लंबा समय लग गया हला कि बीच पी को अब्जरवर्स न्यूट करने में लेकिन क्या कहा जो आए कि 36 गड़ की जनता को जल्धी मुख्यमंत्री मिलने वाला है देखे जाही तोर पर परिविक्षों की न्यूक्ति अब हाई कमान ने कर दी है तो ये माना जाना चाहिए कि शनिवार रविवार तक मुख्यमंत्री की तस्वीर जो है वो साफ हो जाए गया शुक्रवार है एक या दो दिन लेकिन परिविक्षों के पैटन को देखे तीन राज्यों में परिविक्षों की न्यूक्ति जो बीजपी हाई कमाने की है उसमें 36 गड़ में अर्जुन मुंडा, सोनेबाल और दुश्यंत गौतम को बतार परिविक्षक न्यूक्त किया गया है तीडो परिविक्षक रैप जारखंड है, ट्राइबल कम्यूनिटी के हैं और जंजाती मंत्राले केंदर सरकार में संभालते हैं, दो जाहिर सी बात है कि ये एक तरीके के संकेत के तौर पर लेना चाहिए कि 36 गड़ में जो वीजपी विधाक दलगा अगला नेता होगा, यानि जो कि मुक्यमंत्री वो ट्राइब कम्यूनिटी से हो सकता है, इस बात की संभावना अब बढ़ गई है, लेकिन ये चहरी कौन होगे, यहाँ पर जब बात ठहरती नजर आती है, तो दो बड़े नाम यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं, जिस पर किसी तरकी की खेमे बाजी नहीं है, किसी तरकी क की स्पैसिफिक खेमे का विरोध रही है, यह नाम पहले नंबर पर तो है, विश्णो देव साय, पूरो केंदरी मंत्री रहे हैं, बीज़पी ने जब जब इन्हें जो जो जिम्मेदारी दी है, विश्णो देव साय ने कभी किसी भी जिम्मेदारी पर एतराज नहीं जाता हाई कामान की पादन्द है, प्रदान मंतिर नरेंदर बोधी और अबित शाह की गुड बुक में विश्णो देव का नाम लिया जाता रहा है, और सबसे महत्पुन बात है कि राज्य के बीतर जो रमन खेमा, ब्रिजमोहन खेमा और अलग तरह के खेमेबाजी के चर्चाएं जो हम सुनते हैं, इन तमाम खेमों के बीच भी विश्णो देवसाय के नाम को लेकर किसी तरकी की विरोध की स्थिती नहीं है, तो यह माना जाना चाहिए कि आप जब ट्राइबल कम्यूटी से मुख्यमंत्री देने की वकालत यहाँ पर बीजपी करती नजर आ रही है, तो गोंती साइक के नाम को बीजपी आगे करती नजर आ सकती है, लेकिन यदि यह तमाम जो सरकम्टेंसिस इस वक्त बनते बीजपी के बीजपी के बीतर नजर आ रहे हैं, यदि ऐसा नहीं हुआ और OBC फैक्टर पर बीजपी जाएगी, जिसके सबहाना फिलाल इस वक्त कम कि बीजपी ट्रदेश अध्यक्ष अरून साओ की ताशपोशी कर दी जाएगी, फिलाल इंतजार की अब भी बने हुई है, बिलकुल इंतजार किया जो रहा है, और उमीद भी की जो रहे है कि जल्दी अब जनता को इसका मुख्य मंतरी भी मिल जाएगा, आशिज जी हमारे सेयों की कुमार सौरब बता रहे थे कि दिल्ली के अंदर जेपी नड़ा के साथ परविच्चकों की बैटक चल रही है, और निशित तोर पर परज़ों की बैटक में तारीक और समय मकरर किया जाएगा कि किस समय विधायकों की बैटक बलानी है, विधायक दल की बैटक बला रहे जाएगा, विधायकों से राय समारी की जाएगी और सब की बीच में सहमेती बनानी की कोशिस की जाएगी, हाला कि बीजेपी केडर वेस्पार्टी है और इसमें अगर केंद्री नेतरत ने कोई फैसला लिया है, तो विधायकों की बैटक बलाना बाकी है, और यह माना पी कराले में मौजिद रहना है, यह एक इस बात की संभावना भी जता ही आ रही है, परवेचक जो तीरों निक्त किये गए है, उनकी जब बैटक खत्म होगी, उसके बाद में विधायक दल की बैटक किस तारिक को किस्समें होनी है, यह भी बात सामने निकल कराएगी, तमाम जानकारी देने के लिए, लेकिन देखेंगे,